Cricket world cup के match शुरू होने से पहले न्यूजीलैंड की टीम दोनों टीमों की ताकत परखने के लिए बांग्लादेश के साथ वनडे मैचों की सीरीज खेलने आई है। न्यूजीलैंड ने हाल ही में इंग्लैंड के साथ खेले गए चार मैचों में से तीन में हार का सामना किया है। वहीं एशिया कप में बांग्लादेश का प्रदर्शन निराशाजनक रहा। बांग्लादेश एशिया कप में भारत के खिलाफ एकमात्र जीत के साथ सुपर चार से बाहर हो गया। पिछली दो वनडे घरेलू सीरीज में न्यूजीलैंड पर बांग्लादेश की जीत का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा रहा है। उन्होंने जितने भी match खेले उनमें जीत हासिल की। नमस्कार दोस्तों, CBTF ARNAV YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। New Zealand tour of Bangladesh का फ़र्स्ट ओडी ODI match Bangladesh और न्यूजीलैंड के बीच दिनांक 21 सितंबर 2023 एट 1:30 AM को शेरे बंगला नेशनल स्टेडियम, ढाका पर खेला जाने वाला है। आज के वीडियो में पावर प्ले को टॉस कौन जीत सकता है, पहली पारी में कितने रन बनेंगे और aajka match kaun jitega, सारी जानकारी दी जा रही है, इसलिए आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। शेरे बंगला नेशनल स्टेडियम, ढाका, इस मैदान पर रन बनाना आसान लगता। इस मैदान पर 127 match खेले गए हैं, जिनमें अट्ठावन match पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। 225 रन इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर होता है। आज के match में स्कोर 250 के आसपास हो सकता है। अगर बांग्लादेश की टीम पहले बल्लेबाजी करती है, पहली पारी में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 10 ओवर के पावरप्ले में शेर बांग्ला नेशनल स्टेडियम, ढाका मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर 45 टू 49 के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर 50 ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर 250 टू 287 के बीच हो सकता है। अब हम भारत के नंबर वन cricket match टिप्पर द्वारा बताए गए आज के जैकपॉट cricket match की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega। बांग्लादेश BAN की ओर से खेलने वाले खिलाड़ियों की सूची इस प्रकार हो सकती है। Tamim Iqbal, Liton Das, C, Soumya Sarkar, Anamul Haque, W, Towhid Hridoy, Mahmudullah, Mahedi Hasan, Tanzim Hasan Sakib, Rishad Hossain, Mustafizur Rahman, Nasum Ahmed, Zakir Hasan, Khaled Ahmed, Tanzid Hasan, Nurul Hasan. दोनों टीमों के खिलाड़ियों के पिछले रिकॉर्ड और आज के फॉर्म के हिसाब से बांग्लादेश के इस match को जीतने के 45% चांस हैं। आ today match report IS Bangladesh र match prediction IS Bangladesh यह match जीत सकती है। न्यूजीलैंड NZ की ओर से खेलने वाले खिलाड़ियों की सूची इस प्रकार हो सकती है। Finn Allen, Will Young, Henry Nicholls, Chad Bowes, Tom Blundell, W, Rachin Ravindra, Dean Foxcroft, Lockie Ferguson, C, Adam Milne, Trent Boult, Ish Sodhi, Kyle Jamieson, Cole Mauchly, Dane Cleaver, Blair Tickner.
दोनों टीमों के खिलाड़ियों के पिछले रिकॉर्ड और आज के फॉर्म के हिसाब से न्यूजीलैंड के इस match को जीतने के पचपन फीसदी चांस हैं। वीडियो को पूरा देखें। हमारी सौ प्रतिशत match भविष्यवाणी के अनुसार इस match में toss prediction, toss Bangladesh toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें, कमेंट करें। Watch full video, please like and comments also. दोस्तों, आने वाले सभी cricket match prediction के सभी वीडियो के बारे में आपको तुरंत पता चल जाए, उसके लिए आप अभी हमारे CBTF ARNAV YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें।